कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आइए जानते हैं साल 2022 में कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली संकष्टी चतुर्थी कब है, चतुर्थी तिथि कब से कब तक रहेगी, व्रत कब रखना है, चंद्र दर्शन का समय इस दिन क्या रहेगा। साथ ही आप सुनेंगे व्रत की कथा और जानेंगे इस दिन के महत्व के बारे में। साल 2022 में 13 अक्टूबर गुरुवार के दिन संकष्टी चतुर्थी है और इसी दिन सुहागिन महिलाएं करवा चौथ का व्रत भी रखती हैं। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 13 अक्टूबर गुरुवार तड़के 2 बजे से, जिसकी समाप्ति होगी 14 अक्टूबर शुक्रवार को सुबह तीन बजकर आठ मिनट पर। इस दिन सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर बीस मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर चौवन मिनट और चंद्रोदय का समय रहेगा रात आठ बजकर सत्ताईस मिनट पर। संकष्टी चतुर्थी के दिन विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है और व्रत रखा जाता है। ऐसी मान्यता है कि विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी के लिए उपवास रखने पर घर परिवार में आने वाली हर विपदा भगवान गणेश दूर कर देते हैं। इस दिन सुबह जल्दी उठकर सभी दैनिक कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर लिया जाता है। साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके गणेश भगवान का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लिया जाता है। अब विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। सबसे पहले पीले फूल अर्पित किए जाते हैं। आपके पास जो भी फूल हो वो आप अर्पित कर सकते हैं। फिर भगवान गणेश को फूलों की माला, दूर्वा घास अर्पित की जाती है। भगवान को सिंदूर और अक्षत लगाए जाते हैं। गणपति भगवान को आज के दिन भोग में मोदक या फिर आप अपने अनुसार कोई भी मौसमी फल या मिठाई का भोग भी लगा सकते हैं। भोग हमेशा धूप दीप जलाने के बाद ही लगाया जाता है, तो धूप दीप जलाकर आप भगवान गणेश के मंत्रों का जाप करें, श्री गणेश चालीसा का पाठ करें। आज के दिन माँ लक्ष्मी जी की पूजा भी करनी चाहिए और इस प्रकार से पूजा करके सबसे अंत में भोग लगाकर आप आरती करें और फिर क्षमा याचना करें, ताकि पूजा में यदि आपसे कोई भी भूल चूक हो जाए तो उसका दोष आपको ना लगे और गणेश भगवान आपको क्षमा कर सके। दिन भर व्रत रखा जाता है। शाम के समय चंद्रोदय से पहले एक बार फिर से गणेश भगवान की विधिवत पूजा की जाती है, व्रत की कथा पढ़ी और सुनी जाती है। फिर चंद्रोदय के बाद चंद्र देवता को जल अर्पित करने के साथ ही फल, फूल या दूध से बनी सामग्री अर्पित करके आपको अपना व्रत खोल लेना होता है। पूजा पाठ करने के बाद प्रसाद ग्रहण करके ही व्रत खोला जाता है। और गणेश चतुर्थी का, संकष्टी चतुर्थी का ये उपवास संतान से जुड़ी हर प्रकार की समस्याएं भी दूर करने वाला होता है। क्योंकि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी है तो यह व्रत सुहागिन महिलाओं के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इस दिन करवा चौथ का व्रत सभी सुहागिन महिलाएं निर्जल और निराहार रहकर करती हैं।
संकष्टी चतुर्थी के दिन वैसे तो बहुत सारी पौराणिक कथाएं सुनी जाती हैं, लेकिन सबसे प्रचलित कथा मैं आज आपको सुनाऊंगी। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार सभी देवी देवता संकटों में घिरे हुए थे, तो वे इस समस्या के समाधान के लिए भगवान शिव के पास पहुंचे। तब उन्होंने भगवान ganesh और भगवान कार्तिकेय से इस संकट का समाधान करने के लिए कहा। तब दोनों भाइयों ने कहा कि हे महादेव, वे इसका समाधान कर सकते हैं। अब शंकर जी दुविधा में पड़ गए। तब उन्होंने कहा कि जो भी इस पृथ्वी का चक्कर लगाकर सबसे पहले वापस लौट आएगा, वही देवताओं के संकट के समाधान के लिए जाएगा। भगवान कार्तिकेय जी का वाहन तो मोर है, वो उसी पर सवार होकर पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए निकल पड़े। ganesh जी की सवारी मूषक है और उसके लिए मोर की तुलना में पहले परिक्रमा कर पाना बिल्कुल भी संभव नहीं था। ganesh जी बहुत ही चतुर भी हैं। वे जानते थे कि चूहे पर सवार होकर वो पहले पृथ्वी की परिक्रमा कभी नहीं कर सकते। तब उन्होंने एक उपाय सोचा। वे अपने स्थान से उठे और दोनों हाथ जोड़कर भगवान शिव और माता पार्वती की सात बार परिक्रमा कर ली। फिर अपने आसन पर आकर विराजमान हो गए। उधर जब भगवान कार्तिकेय पृथ्वी की परिक्रमा पूरी करके वापस आए, तब उन्होंने स्वयं को विजेता घोषित कर दिया, क्योंकि ganesh जी तो वहां पर पहले से ही बैठे हुए थे। तब महादेव ने ganesh जी से पूछा कि आप पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए क्यों नहीं गए और आपने हम दोनों की परिक्रमा क्यों की? तब श्री ganesh जी कहने लगे कि माता पिता के चरणों में ही तो पूरा संसार है महादेव, इस वजह से मैंने अपने माता पिता की परिक्रमा कर ली। ganesh जी के इस उत्तर से भगवान शिव और माता पार्वती बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने फिर ganesh जी को देवताओं के संकट दूर करने के लिए भेजा। साथ ही भगवान शिव ने ganesh जी को आशीर्वाद भी दिया कि जो भी भक्त ganesh चतुर्थी के दिन ganesh जी का पूजन करेगा और चंद्रमा को जल अर्पित करेगा, उसके सभी दुख दूर हो जाएंगे, उसके संकटों का समाधान हो जाएगा और सभी पापों का नाश हो जाएगा। साथ ही उसके जीवन में सुख और समृद्धि भी बढ़ जाएगी। इसलिए हर महीने के दोनों ही पक्षों की यानी कि कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी का विशेष महत्व है। जो भी भक्त सच्चे मन से इस दिन व्रत ना भी रखकर भगवान ganesh जी की पूजा कर लेता है तो भगवान उनकी सभी समस्याएं, उनके सभी दुख दूर कर लेते हैं। अगर आप जानना चाहते हो karva chauth के बारे में, करवा चौथ की पूजा विधि, शुभ मुहूर्त और व्रत कथा के बारे में, तो इसकी वीडियो हमारे चैनल पर पहले से अपलोडेड है, आप जरूर देख लीजिएगा। संकष्टी चतुर्थी के दिन उपवास रखने वाले भक्तों को जहां तक हो सके नमक का सेवन करने से बचना चाहिए। केवल मीठा भोजन या फलाहारी इस दिन किया जाता है। इस दिन गुड़, लड्डू, मोदक या फिर मूंगफली आदि का सेवन किया जा सकता है। इनके अलावा आप हर तरह के मेवे और साथ ही मौसमी फलों का सेवन भी व्रत में कर सकते हैं। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।